जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं Ajay Kumar Varanasi उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों NSP portal पर जितने भी छात्रवृत्ति स्कॉलरशिप मिलती है उसके लिए एक नया अपडेट है। चाहे आपने जो भी परीक्षा पास की हो, सबके पास एक मैसेज आ रहा है फेस फेस ऑथेंटिफिकेशन का, ठीक है। तो आइए, उसमें OTR जनरेशन की बात हो रही है तो उसको कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, पूरी प्रक्रिया आपको मैं बताने जा रहा हूँ। तो देखिए आपको क्या करना है, जो भी आपका गूगल हो उस पर आपको NSP portal या आप scholarship dot G O V dot in करेंगे तो ये साइट पहले आएगी, तो इसको आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप देखिए इसको क्लिक करेंगे तो हमारी NSP portal की ये जो साइट है, नई साइट, आप देखेंगे सब कुछ बदल गया है, सब कुछ बदल गया है इसमें। तो सब चीज़ें बदल गई हैं, इन्होंने चीज़ें तरीका पूरा बदल दिया है। जो नई चीज़ें यहाँ दिख रही है, O T R, get your O T R, ठीक है। तो अनाउंसमेंट में देखिए हम इसको पढ़ते हैं कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है, पहले हम क्लिक here कर लें, इसके बाद आते हैं। देखिए ये डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, तो ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किया हो तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करके आपको मैं बताता हूँ कि इसमें चीज़ें क्या दी गई हैं। तो देखिए कुछ मतलब ये कहिए कि एक बार OTR कर लेने से जो हर एक बार आपको छात्रवृत्ति के लिए करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन, वो करना नहीं पड़ेगा इसी OTR के ज़रिए, ठीक है। ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन, OTR का फुल फॉर्म है वन टाइम रजिस्ट्रेशन के ज़रिए आपको कर लिया तो आपको हर एक साल चाहे जब तक आपको छात्रवृत्ति मिलेगी। अभी मान लीजिए आपने NMMS की छात्रवृत्ति ली, वो चार साल तक मिलनी है। इसके बाद कोई आपने ग्रेजुएशन में लिया, PG में लिया, तो सभी छात्रवृत्तियाँ एक OTR एक मोबाइल नंबर के थ्रू मिलते रहेगी। इसमें आपको ध्यान रखना है, मोबाइल नंबर नहीं बदलना है, आधार में कुछ बदलाव नहीं कराना है, ठीक है। इसका आप विशेष ध्यान रखेंगे। और ये अभी आया है, कई बच्चों के पास मैसेज भी आए हैं, तभी हम उसको भी देख लेते हैं मैसेज क्या आ रहे हैं। ये कुछ बच्चों के देखिए आए हैं मैसेज नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के थ्रू में। Dear student, your reference ID to generate one time registration is A and N, please download NSP OTR app, ठीक है। तो अभी हम उसको भी जानेंगे कि कैसे डाउनलोड करना है। Complete your face authentication to generate your OTR, please visit scholarship dot G O V dot in, जो हम लोग अभी साइट अभी हम देख रहे हैं। इसका हिंदी में यही है, प्रिय विद्यार्थी OTR जनरेट करने के लिए आपकी रेफरेंस आईडी ये है, कृपया OTR जनरेट करने के लिए अपने फ़ोन पर NSP OTR face auth app download करें और फेस ऑथ पूरा करें, ठीक है। और ये साइट का पूरी डिटेल दी गई है। अब ये देखिए जो हमने PDF डाउनलोड किया था उसको आप भी ऐसे ही डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि उससे कुछ लिंक्स यहाँ पर डायरेक्ट आपको मिलेंगे, ठीक है। इसमें देखिए OTR related instructions to be instruction to the student who have applied on national scholarship portal in assessment year 2023-24। तो जो पिछले वर्ष बच्चे अप्लाई किए थे, अभी जो नए बच्चे इस बार पास हुए हैं NMMS वाले, अब वो भी जान लें, उनको भी OTR के ही थ्रू, OTR के ही थ्रू आपको अप्लाई करना है। तो पूरा प्रोसेस आप भी समझते चलें, ठीक है। तो 23-24 के लिए दिया हुआ है। इसमें देखिए जो चीज़ें इंस्ट्रक्शंस हैं, Who have received the OTR number, जिनको OTR number का मैसेज आया उनको क्या करना है, ध्यान से सुनिए। NSP earlier launch the face authentication services in a assessment year 2023-24 and it was optional for the student to perform their face authentication. तो साफ साफ है, देखिए पिछली बार अभी जब फॉर्म मैंने इस पे NSP portal पे फॉर्म कैसे भरे तो उसमें आ रहा था, तो फेस ऑथेंटिकेशन का आ रहा था, तो कुछ बच्चों ने किया कुछ बच्चों ने नहीं किया, क्योंकि उस समय अभी न्यूली लॉन्च हुआ था। और एक और चीज़ ध्यान दीजिए कि आप जल्दीबाजी नहीं करेंगे, एक आध सप्ताह वेट कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि अभी जस्ट लॉन्च हुआ है तो कुछ इशूज आ सकते हैं, तो आप में ओटीपी की प्रॉब्लम है, कुछ और आ सकती है, तो थोड़ा समय दीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी समय तक रहेगा, ठीक है। तो उस समय ये साफ साफ कह रहा था कि उस समय लॉन्च किया गया था, ठीक है, और ये ऑप्शनल था, मतलब सबके लिए ज़रूरी नहीं था, लेकिन अब ये ज़रूरी कर दिया गया क्योंकि पूरी साइट बच्चों बदल गई है, ठीक है। NSP has generated the one time registration, ठीक है, OTR इसी को कह रहे हैं one time registration number for the student who have performed the face authentication in assessment year 2023-24 and the same has been sent to the applicant through SMS on their registered number। और जिन्होंने किया था, ठीक है, उनको ही SMS भेजा गया है। Student who have received the OTR number can directly apply for scholarship on NSP portal. तो जिनको OTR मिल गया है डायरेक्ट NSP portal पर वो अप्लाई कर सकते हैं। तो पुराने बच्चों को तो ऑलरेडी पैसे आ गए हैं, लेकिन आगे के लिए उनको जिनको नहीं मिला है उनको भी अभी मैं बताऊंगा क्या करना है, ठीक है, क्योंकि OTR अब मस्ट हो गया है, इसके बिना छात्रवृत्ति नहीं मिलने वाली है, ठीक है। अब ये देखिए, in case the student has not received the OTR number through SMS, अगर बाई चांस आपको OTR number SMS के थ्रू नहीं मिला है, ठीक है, तो इसको कहाँ से पाया जा सकता है, नो your OTR, मतलब यहाँ पर आप करेंगे तो ये आपको आपका OTR मिल जाएगा। तो देखिए मैं क्लिक करता हूँ, तो देखिए क्लिक करते ही इस PDF को इसलिए आपको डाउनलोड करना है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। डायरेक्ट देखिए ये हमें NSP portal की साइट पे ले जाता है, जो नई वाली आपकी साइट है। स्टूडेंट्स यहाँ लिखा हुआ है साफ साफ, ठीक है। तो स्टूडेंट वाला कॉर्नर ही खुला जो हमने देखा था स्टार्टिंग में। तो यहाँ आपको क्या करना, अपना आधार नंबर डालना है, ठीक है। इमेज कैप्चा, तो इमेज कैप्चा जो ये लिखा और ऑडियो कैप्चा इसलिए कहते हैं कि कई बार जैसे कि आप पढ़ नहीं पाते हैं, कुछ दिक्कत है, तो ऑडियो सुन के भी आप बोलेंगे तो वही चीज़ यहाँ लिखना है, तो ऑडियो से ठीक नहीं रहता है। इमेज कैप्चा में जो लिखा है वही वही चीज़ आप कीबोर्ड से अपना टाइप कर देंगे और यहाँ सबमिट कर देंगे तो आपको OTR जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। और इन्फॉर्मेशन क्या है, student guardian option in case she has for, अगर OTR number भूल गए हैं, ठीक है, OTR को वापस पाया जा सकता है आधार नंबर के ज़रिए यूज करके, ठीक है। और बाकी आ, क्या है, face authentication can be perform. और एक और चीज़ देखिए, जो फेथ ऑथेंटिकेशन है, तो देखिए लैपटॉप कंप्यूटर से तो ईजी है करना, ठीक है, लेकिन जिनके पास मोबाइल है वो क्या करें, वो आपको N S P O T R app है, अभी मैं दिखाऊंगा कैसे आपको डाउनलोड करना है, कहाँ से करना है, उसके थ्रू आप कर सकते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप साइबर कैफ़े के यहाँ जाएँ, कहीं जाएँ, ठीक है, तो आप इसके ज़रिए आसानी से आप कर सकते हैं। तो इसको मैं वापस से यहाँ पर आऊँ जिस पेज पे हम लोग थे, ठीक है, तो यहीं से देखिए मैं गया था नो your OTR वाले से, ठीक है, तो ये आपको पता चल गया कैसे करना। आप देखिए बी पॉइंट में है instruction to the students who have received reference number, जिनको रेफरेंस नंबर मिल गया है, NSP has allotted the reference number to the student who have completed the OTP based K E K Y C have not completed their. अब देखिए बच्चों को रेफरेंस नंबर है, ठीक है, उन्होंने के वाई सी कर दिया, ई के वाई सी जो है, जो आधार के जरिए ओ टी पी के जरिए कर दिया है, लेकिन उन्होंने फेस ऑथेंटिकेशन नहीं किया है अभी, ठीक है, उनके लिए क्या है, तो OTR number can now be obtained by completing the face authentication on NSP। OTR number मिल सकता है आपको, जैसे मैंने बताया। अब ये देखिए यहाँ पर क्या है, following steps are required to generate the OTP number. तो इन बच्चों के लिए प्रोसेस दिया हुआ है कि ये ये स्टेप आपको करना है। Download and install Aadhaar face RD system in the Android, ठीक है, ये लिंक दिया हुआ है, इसके जरिए आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। Download and install the NSP OTR app, इस लिंक से करेंगे तो ये आपका ऐप ये वाला डाउनलोड हो जाएगा। After opening opening the mobile app below screen will appear on your device, select the option e K Y C with face auth highlight in reference screen on the next page. अब पहले ये आपको एकदम ध्यान याद रखना है कि सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर आधार फेस आरडी लिखकर टाइप करके भी प्ले स्टोर पे या इस लिंक को दबा करके आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और दूसरा जो ऐप डाउनलोड करना है वो आपको N S P O T R app type करके गूगल प्ले पे भी या तो इस लिंक को दबा करके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये डाउनलोड आप दोनों कर लेंगे, इसके बाद ही आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो ऐप है, हमें सेकंड ऐप खोलना है। सेकंड ऐप जो है N S P O T R app, जब हम खोलेंगे तो ये देखिए जो उसका पेज खुलेगा वो ये खुलेगा, welcome to इस national scholarship portal O T R app. तो यहाँ पे आपको तीन चीज़ें दिखेंगी, एक लॉगिन दिखेगा, एक रजिस्टर दिखेगा, एक e K Y C with face auth दिखेगा। तो हमें तीसरे से मतलब है, इस पे ही हमें क्लिक करना है, ठीक है। तो अब देखिए होगा क्या, आफ्टर क्लिकिंग, क्लिक करने के बाद आपके पास जो ऑप्शन आएगा वो इस तरीके से आएगा कि to complete e K Y C please log in with your temporary reference number. तो आपके मोबाइल पे रेफरेंस नंबर आया होगा, अगर बाई चांस भूल गए हैं, मिसप्लेस हो गया है तो फॉरगेट रेफरेंस नंबर करेंगे तो इस प्रोसेस से आप बढ़ेंगे। तो आधार वगैरह डालना होगा तो फिर से आप रेफरेंस नंबर पर आ जाएंगे, फिर सेंड ओटीपी करेंगे, ठीक है। ओटीपी करने के बाद ओटीपी भर दीजिए, ये जो कैप्चा है उसको यहाँ भर दीजिए मोबाइल के थ्रू हुई, और यहाँ पर आप नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट बटन दबाने के बाद, ठीक है, ओटीपी आ गया, नेक्स्ट बटन दबाने के बाद आपकी पूरी प्रोफाइल डिटेल आ जाएगी यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ आपका नाम आ जाएगा, यहाँ डेट ऑफ बर्थ, ये जेंडर, ये आधार, और ये किसका आधार है, आपका खुद का है तो ये आ जाएगा। ठीक है, जो सबसे ज़रूरी है यहाँ देखिए ये आ रहा है कि E K Y C face authentication not verified, यही वेरीफाइड होना चाहिए। तो आप क्या करेंगे भाई, वेरीफाइड नहीं है तो प्रोसीड फॉर फेस ऑथेंटिकेशन है, इसको आप दबाएंगे। इसको मोबाइल जो ऐप है उस पर दबाते ही आपका जो पहला वाला ऐप मैंने डाउनलोड कराया था वो अपने आप से खुल जाएगा। जो U I D Aadhaar face R D services है वो अपने आप से खुल जाएगा। और ये ध्यान रखिए, इसको आपको साफ-साफ लिखा है कि प्री इंस्टॉल्ड पहले से कर लेना है तभी वो काम करेगा। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, on successful completion of face authentication, इसके जरिए आपकी फ़ोटो वगैरह लेकर ये फेस ऑथेंटिकेशन हो जाएगा। आधार से मैच करेंगे कि हाँ भाई वही आधार वाला ही है। ठीक है, तो OTR number आपका जनरेट हो जाएगा। ठीक है, will also be sent in your register mobile number. अब ध्यान रखिएगा, कई बच्चे कहेंगे कि सर हम जब एक साल के थे, दो साल के थे तब की हमारी फ़ोटो है। तो बच्चों इस समय आधार पे फ़ोटो अपडेट जो है फ्री है, कोई भी पेमेंट चार्ज नहीं लिया जा रहा है। जो मुझे याद आ रहा है चौदह सितंबर तक बढ़ा दी गई है डेट बिना पैसे के। तो आप अपना फेस जाकर अभी भी उसको उसमें चेंज करा लीजिएगा आधार में, ताकि इसमें आपको दिक्कत ना आए। ठीक है, अब देखिए प्रोफाइल डिटेल अब कैसी दिखाएगी, इसके बाद ये आपका टिक दिखा देगा, ग्रीन दिखा देगा यहाँ पर। ठीक है, अब देखिए मैसेज जो रहेगा, you have successfully filled the form and your OTR number is, OTR number आप नोट कर लेंगे। क्लियर है। Password has been sent your mobile number, password भी आपके मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाएगा और तब आप यहाँ से लॉगिन करेंगे तब आपकी पूरी डिटेल अपने आप से आ जाएगी। इसका फ़ायदा ये है, हर एक साल आपको बार बार अपना नया रजिस्ट्रेशन और ये सब जो तामझाम होते हैं अप्रूवल के, ये सब के सब ख़त्म हो जाएंगे। बस आप लॉगिन करेंगे, आपका काम हो जाएगा। तो कुछ तो भाई अच्छी चीज़ हुई है, इसके ज़रिए होने जा रही है। और काफ़ी बच्चों का भी पैसे नहीं आए हैं, वो आ रहे हैं धीरे धीरे, कई बच्चों के आ गए हैं। ठीक है, फिर है student shall apply for scholarship using OTR number. आप स्कॉलरशिप को अप्लाई अपने OTR number के थ्रू करेंगे। अब देखिए इंस्ट्रक्शन क्या है। Instruction to applicant who have applied through Aadhaar, जिन्होंने आधार के थ्रू, नंबर के थ्रू, EID के थ्रू किया था, उनको क्या करना है, applicant applied with EID on assessment year 2023-24 have not furnished Aadhaar shall apply for OTR using get your OTR apply now. उनको इसके थ्रू करना है, जिन्होंने EID के थ्रू, जिनको आधार नंबर नहीं मिल पाया था, उनको इसके थ्रू करना है। तो ये देखिए ये डिटेल थी। अब आइए फिर से साइट पर चलते हैं। ये बच्चों देखिए फर्स्ट पेज था जिस पे हम लोग आए थे। तो OTR के बारे में बताया गया कि OTR क्या है। तो OTR जो है वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, यूनिक नंबर है 14 डिजिट नंबर का, issues based on Aadhaar, Aadhaar enrolment ID and is applicable for entire academic career of the student. और ये OTR number जो है इंटायर कैरियर, जब तक आप पढ़ रहे हैं तब तक ये काम आपको आने वाला है। ठीक है, OTR क्यों किया गया? OTR simplifies the scholarship application process, इसको सिंप्लीफाई करता है जो हम लोग छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई करते हैं। Therefore eliminating the need of registration in each academic year. जैसा आप जानते हैं कि हर एक साल आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता था, अब इस झंझट से भी आपको छुटकारा मिल जाने वाला है। ठीक है, अब ये देखिए OTR is required to apply for scholarship on NSP portal. चाहे जिस तरह की छात्रवृत्ति हो आपको इसी के जरिए अप्लाई करना है। ठीक है, तो अप्लाई now करेंगे तो अब आगे का प्रोसेस जो है बढ़ेगा, जैसा मैंने आपको बताया था। ठीक है, तो यहाँ पर स्टूडेंट वाला वही वाला खुलेगा। ठीक है, आपका OTR number है, रजिस्ट्रेशन है, पासवर्ड है, फिर आप आगे की प्रोसेस को यहाँ पर कर पाएंगे। तो ये बच्चों डिटेल थी, कोई क्वेरी हो तो आप ज़रूर यहाँ पर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा बच्चों। ठीक है, thank you, thank you very much.